नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति, इसका कितना गहरा ताल्लुक, कितना तल्ख ताल्लुक, रिश्ता इतिहास के पन्नों से है, इस पर आज आपके साथ हम चर्चा करेंगे अपने इस एपिसोड में। सबसे पहली खबर ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का जब निधन होता है, 70 साल का शासन, और उनके शासन के बाद किस तरह से मातम मनाते हैं देश, क्योंकि यहाँ हम आपको बताना चाहेंगे कि वह 14 देशों की स्टेट हेड थी जब उनका निधन हुआ। उनका रिश्ता किस तरह से गुलामी के साथ है, किस तरह से उनके निधन पर कई देशों में जो गहरा गुस्सा फूटा, आक्रोश फूटा, इसकी वजह क्या। और दूसरी खबर, 9/11 की अभी बरसी हुई। 9/11 की बरसी में अमरीकी राष्ट्रपति ने कई कई वायदे किए, लेकिन इसका संबंध ग्लोबल वॉर ऑन टेरर से क्या है, किस तरह से इससे जुड़ा हुआ जो इतिहास है अमेरिका का, वह किन सवालों को हमारे सामने पेश कर रहा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले प्रबीर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये जो शासन रहा है, अभी जब मातम मन रहा है, भारत में भी मातम मनाया गया, तमाम देशों में मनाया जा रहा है, अंतर्राष्ट्रीय खबरें इससे अटी पड़ी हैं, ऐसे समय उन खबरों पे चर्चा बहुत कम है, उन देशों पे खबर चर्चा बहुत कम है जहां पर लोगों में गुस्सा है। लोग चाहते थे कि वो माफी मांगे, माफी नहीं मांगी। और यहाँ खास तौर से मैं आपसे जानना चाहूंगी Kenya में जो हुआ था, क्योंकि Kenya में बहुत तगड़ा विरोध अभी भी उपजा है, सामने आया है, माओ माओ विद्रोहियों का जो दमन किया था, ये जो पूरी कहानी है गुलामी की, बर्बरता की, शोषण की, इसके बारे में लोग क्यों नहीं बात करना चाहते हैं?
देखिए, पहली बात तो ये आपने क्योंकि Kenya का जिक्र किया है, तो नगुगी जो कि बहुत बड़े जाने माने साहित्यकार हैं, उनकी टेक्स्ट बुक में, हमारी टेक्स्ट बुक में दिल्ली यूनिवर्सिटी में उनकी लेख भी है।
जी।
तो ऐसे लोगों ने साफ कहा है कि क्यों इन इस इस पे क्वीन की मौत पे उन्होंने शोक व्यक्त नहीं करेंगे, बल्कि अपना गुस्सा जाहिर करेंगे। ब्रिटेन की जो इतिहास रहा है बर्बरता की, साम्राज्यवाद की, कॉलोनियल लूट की, दमन की, और ख़ास तौर से Africa से जुड़ा हुआ, कैरिबियन से जुड़ा हुआ Salavery, दास प्रथा जो उन्होंने चलाया, दास की पूरी जो Trade है, स्लेव Trade जो है, जिसके आधार पे ब्रिटिश पूंजीवाद का स्थापना हुआ, और इसमें रॉयल फैमिली की बहुत बड़ा भूमिका रहा है, क्योंकि रॉयल फैमिली, मैं इस पे नहीं जा रहा कौन सी फैमिली थी क्या थी वो अलग बात है, पर रॉयल रॉयल चार्टर थी, ईस्ट इंडिया कंपनी की भी रॉयल चार्टर थी, पर ख़ास तौर से स्लेव Trade पे मोनोपोली था ब्रिटिश रूलर्स की, तो उनकी मोनोपोली थी।
जी।
और ये लड़ाई जो थी इसके वजह से जो वहाँ पर रिवोल्ट हुआ था, इसके बाद फिर पुनर्स्थापना हुआ रॉयल्टी की। पर ये जो पूरा स्लेव Trade और कॉलोनियल लूट भारतवर्ष जिसमें शामिल है, Opium Trade जिसमें शामिल है, ये सब ब्रिटिश रॉयल्टी उस वक्त मौजूद थे और बहुत बड़े उनके पास बड़े पैमाने पे इस लूट का फ़ायदा भी उन्हीं को गया है, रॉयल्टी को गया है, रूलिंग क्लास ब्रिटेन की गया है और ब्रिटिश साम्राज्यवाद से नहीं ब्रिटिश पूंजीवाद इसी आधार पे स्थापना हुआ है।
फला फूला है, सब जगह बढ़ा है।
हाँ, तो ये, ये जो इतिहास है इसलिए याद करना ज़रूरी है क्योंकि दुनिया में ये तस्वीर पेश की जा रही, हमारे यहाँ भी लोगों की, काफ़ी लोगों की ये समझ है कि वहाँ पहले विज्ञान आया, रैशनैलिटी कायम हुआ जिसको एनलाइटनमेंट कहते, उससे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, इसके बाद वो दुनिया पर हावी हो गए। हकीकत दूसरा है, वो दुनिया पे हावी इसके पहले हुए थे, उसका पूंजी आया था पूरी स्लेव Trade और लूट से, जिस लूट में भारतवर्ष की लूट भी बहुत बड़ा एक हिस्सा उसमें प्ले करता है। और सिर्फ लूट यहाँ से नहीं, ये लूट लेके वो चीन गए, Opium, Opium Trade जिसे कहते हैं, और Opium के आधार पे चीन को उन्होंने वश गुलाम बनाया।
जी। गुलाम बनाया।
तो ये इतिहास जो है रॉयल्टी के साथ जुड़ा हुआ है और रॉयल्टी को प्रतीक मानते हैं, ठीक है रॉयल्टी प्रतीक है, पर ब्रिटिश किसकी प्रतीक है? प्रतीक है ब्रिटिश साम्राज्यवाद की प्रतीक है। और यही चीज़ लोग याद करना चाहते, एक क्वीन से जुड़ा हुआ नहीं है, रॉयल्टी से जुड़ा हुआ है। और आज भी अंग्रेज़ जो है इस रॉयल्टी को अपना देश के अधिक क्या कहते हैं हेड ऑफ स्टेट मानते हैं। अभी भी वहाँ पर जनवाद उस तरह से कायम नहीं हुआ कि एक हेरिडिटरी रॉयल्टी जो है वो, वो तख्त पे बैठेगा। उसका पावर्स क्या है अलग बात है, पर उसके पास पैसा और ज़मीन की दौलत बहुत है।
और कम से कम माफी मांगने का तो अधिकार है ही, जो तमाम देश कह रहे हैं कि आपने जो किया, और हिस्टोरिकल इनजस्टिस जो है, जो अब आज सामने है, तमाम देशों से जो मांग उठ रही थी वो बहुत सीधी साधी मांग थी कि आपने जो ज्यादती की, जो अपराध किया मानवता के खिलाफ, कम से कम आप एक स्टेटमेंट जारी करें कि आप शर्मिंदा हैं। और मुआवजे के लेकर भी मांग थी कि स्लेवरी का जो आपने इतना फायदा उठाया है, जिसमें कई देशों ने दबाव भी बनाया था।
देखिए, मैं माफ़ी मांगने पर इतना नहीं जा रहा हूँ। माफ़ी, शोक, ये तो औपचारिक चीज़ें हैं। असली बात जो दुनिया में आनी चाहिए कि साम्राज्यवाद के ख़िलाफ़ हम आज क्या कदम उठाएंगे, हम क्या करेंगे।
तो उसकी अगर हम उसमें निगाह रखें तो मेरे ख्याल से वो बेहतर होगा कि आप देखिए जितने आज के तारीख पे बड़े ब्रिटिश हाउसेस हैं जिस पे पैसे हैं, जिसके आधार पे उनकी इन्वेस्टमेंट होती है, उसके पीछे दौलत देखिए तो वो दौलत आया कहाँ से? वो आया है Salavery से, स्लेव Trade से आया है। बड़े बड़े जो टेक्सटाइल उद्योगों की बात करती है जिसके आधार पे ब्रिटिश एक ज़माने पे हिंदुस्तान में तो कपड़ा बेचते थे ना, तो ये जो किया था हमारा यहाँ की कपड़े की इंडस्ट्री को बर्बाद करके, तो ये जो किया था उसका पैसा कहाँ गया था, किसके पास गया था?
जी।
स्लेव Trade से उसका कैपिटल आया था। तो ब्रिटिश कैपिटल जो आज के फिनेंस कैपिटल के रूप में जारी है, लॉयड्स का आपका इंश्योरेंस है, बैंक्स है, उनकी जो कहते हैं ट्रेजर आइलैंड्स है जहाँ पर काले धन जमा होता है जिस पे कोई किसी की खबर नहीं होती है, पता नहीं चलता है क्योंकि वो पूरा उसको सीक्रेसी एक्ट पे है। ये सब अंग्रेज़ की है। फाइनेंस कैपिटल पे अभी भी अंग्रेज़ की जो बोलबाला है इसीलिए है कि वो कॉलोनियल लूट से बैंकिंग इंडस्ट्री वहाँ बनता है और वही बैंक्स आज भी दुनिया में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जार्डिन मैथिसन के नाम आपने सुना होगा, वो Opium Trade से निकला और हकीकत तो है इस Opium Trade से यहाँ की ब्रिटिश पूंजी सिर्फ नहीं, हिंदुस्तान की पूंजी के भी बहुत बड़ा एक हिस्सा Opium Trade से निकला है। टाटा का नाम कई बार आया है इस बारे में, पर सिर्फ टाटा नहीं है, बहुत सारे और भी इसमें तथाकथित जो कहते हैं ना, मोदी जी भी कहते हैं, क्या कहते हैं, वेल्थ क्रिएटर्स।
जी। क्रिएटर्स,
ये वेल्थ क्रिएटर्स की पूंजी जो आई है ये बहुत घृणित
मतलब इसका जो इतिहास है वो बहुत भीषण शोषण और उत्पीड़न पर है, गुलामी पर है।
Trade से आई, उत्पीड़न पे, स्लेव Trade, Opium, इन सब चीज़ों से निकला है।
जी प्रबीर, अब हम बात करते हैं 9/11 की, War on Terror, उसकी अभी बरसी बीती है, लेकिन एक और जो War on Terror हुआ था 9/11 की एक और जो घटना है वो थोड़ा पहले की है, 1973 की, जब चिली में पूरी अमेरिका ने अपनी सरकार उतारी थी, अपने एजेंसियां उतारी थी और वहाँ सल्वादोर की जो पूरी सत्ता थी उसे गिराया था। ये जो टेरर का पूरा का पूरा किस्सा चल रहा है, ये कैसे देखा जाए?
देखिए, ग्लोबल वॉर ऑन टेरर पे पहले आते हैं, सल्वादोर आयंदे की हत्या पे बाद में आते हैं। ग्लोबल वॉर ऑन टेरर एक ऐसा आ, क्या कह सकते हैं, एक ऐसा दस्तावेज अमेरिका ने बनाया है जिसके आधार पे उनकी सेनाएं किसी भी मुल्क पे कहीं भी किसी पर हमला कर सकते हैं। और ये हमला इस वक्त बहुत भारी पैमाने पे आसमान से किया जाता है, ड्रोन्स के ज़रिए, मिसाइल स्ट्राइक के ज़रिए किया जाता है, तो उस पर जो है उनको बूट्स ऑन द ग्राउंड उतारने की ज़रूरत नहीं है,
सेना जमीन पे नहीं जाती है, सब कुछ हवा से हो जाता है।
हवा से कर सकते हैं। सेनाएं गई है, Afghanistan में गई है, पर बहुत ज़्यादा सेनाएं भी वहाँ पर भी तैनात तैनात नहीं किया गया था, वो भी हवाई युद्ध ज़्यादातर से किया गया था वहाँ पर भी। तो ये जो ग्लोबल वॉर ऑन टेरर है, ये एक ऐसा दस्तावेज है जिसके आधार पे अमेरिका तो युद्ध घोषणा कर चुका है, वो हमारा सामरिक शक्ति कहीं भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं और इसीलिए किसी की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से कि ओपन एंडेड युद्ध घोषणा शायद दुनिया के इतिहास में अनोखी है। और आज भी सोच लीजिए, 2001 की बात है, आज भी इस आधार पर इन्होंने कितने देशों पे हमला किया। कहते हैं तो अलकायदा वो था Afghanistan पे, Afghanistan पे उन्होंने हमला किया था, Afghanistan को तो उन्होंने तालिबान को उस वक्त निकाल दिया था।
Afghanistan में,
इसके बाद वहाँ पर 20 साल रहे, उसकी अलग इतिहास है, हम उसको चर्चा पहले भी कर चुके हैं। अगर देखें किन किन देशों पे हमला किया तो मैं सिर्फ चंद देशों को ही गिनाऊंगा, सब पूरा लिस्ट नहीं दूंगा इसमें। तो ये देखिए, सीरिया, Libya, यमन, जो अभी भी इन जगहों पे अभी भी जंग चल रहा है।
सोमालिया में कर ही रहे हैं।
Africa में जाइए तो और बहुत सारे मुल्क हैं। Africa में सोमालिया तो मुख्य रूप से है, माली है, और भी बहुत सारे मुल्क हैं। अगर उसकी तस्वीर देखें जो मैप्स में आप देख सकते हैं, कितने जगहों पे उन्होंने अपने फौज को उतारा और कितने जंग उन्होंने किया है। तो अगर आप युद्ध की देखें तो सबसे बड़ा युद्ध इस दौरान जो है Iraq में है, जो अभी भी उनकी सेनाएं हैं, उसके लिए एक अलग अलग युद्ध प्रस्ताव उनकी सेनेट कांग्रेस में उनकी लाई गई थी, तो उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ। पर इसके अलावा भी कितने देशों के मैप देख से कितने देशों पे अमेरिका हमला किया है ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के नाम पे। आज भी किसी भी देश पे हमला कर सकते इस आधार पे, बशर्ते वो ऐसे देश न है देश न हो जो कि उस पर और भी कुछ प्रतिक्रिया व्यक्त कर सकती है। तो रूस और चीन को छोड़ के, हमारे ऊपर तो नहीं करेंगे, इनको छोड़ के सब देशों में किया है, Pakistan इंक्लूडेड, जहाँ पर भी एरियल बमबारी हुई, अटैक हुई है।
अटैक्स, हाँ,
तो बड़े पैमाने पे दुनिया पे जो ये ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के नाम पे कर रहे हैं, इसका देखना पड़ेगा फ़ायदा किसको हो रहा है। फ़ायदा हो रहा है अमेरिका की मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की, जो जिसके खिलाफ जो प्रेसिडेंट थे आइज़नहावर, उन्होंने जब अपने गद्दी छोड़ी थी तब कहा था मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स से अमेरिका की जनवाद का खतरा है।
आज मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स अमेरिका पे पूरी तरह से हावी इसलिए है क्योंकि ये ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के नाम पे जितना पैसा चाहे खर्च कर सकते हैं और आम अमेरिका की जनता की इसमें सहमति है कि ये हम इनको ज़्यादा और पैसा दें। और इसीलिए अमेरिका आज सिर्फ मिलिट्री बेसिस जिसकी आपने जिक्र की है नहीं है, सिर्फ इतना ही नहीं, वो अगला इसके बाद की 10-12 देशों से ज़्यादा सामरिक इन्वेस्टमेंट करता है, खर्चा करता है।
जी
तो सबको अगर मिलाएं, चीन रूस को मिला के, उससे ज़्यादा हमारा सबको मिला के 10 देशों को अगर मिलाए, उससे ज़्यादा खर्चा अमेरिका अकेला करता है। तो ये मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स का फाइनेंस है, फाइनेंसिंग है, और जिसका ग्लोबल वॉर ऑन टेरर से सीधा संबंध रखता है।
जी, तो आज जब बरसी मनाई जा रही थी तो बहुत से अन्य पहलुओं पे बात हो रही थी जो 9/11 में हुआ अमेरिका में, लेकिन बाकी जो वॉर क्रुएलिटीज या वॉर क्राइम्स हैं उन पे चर्चा लगातार तकरीबन ख़त्म सी है, क्योंकि हमें दिखाई दे रहा है कि युद्ध तो अलग-अलग जगहों पर हो रहे हैं, नेटो विस्तार पा रहा है। इनको लेकर चर्चा या एक परसेप्शन जो अवधारणा का खेल है वेस्टर्न मीडिया जो पैदा करता है उसमें वो बहुत हावी है। ये तमाम नरेशंस बहुत कम है।
देखिए, हवाई अटैक का ये फ़ायदा है कि अमेरिका का लॉस नहीं होता, तो उसमें लोगों को मारने में उनके पहले कुछ ना कुछ नुकसान होता था। Iraq पे जो उनकी वहाँ पर सेनाएं गई, नुकसान हुआ। Afghanistan में सेनाएं भेजी, कुछ ना कुछ तो नुकसान हुआ, इतना नहीं पर कुछ ना कुछ तो नुकसान हुआ। तो ये जो होता है तो उससे अमेरिका में विरोध होता है। वियतनाम लड़ाई,
जब अपने लोग मारे जाते हैं, अमरीकी मारे जाते हैं, तब।
वियतनाम में विरोध तब हुआ था जब बड़े पैमाने पे अमेरिका सेना भी वहाँ मरी। तो ये जो चीज़ है, इससे बचने के लिए हवाई बमबारी जो है आसान होता है। आम जनता को लगता है हमारे साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है, कुछ खराब लोगों को हमारी सरकार मार रही है तो वो ठीक है। और कितने मारते हैं उसकी हिसाब भी नहीं है कि कौन जाके देख रहा है कितने सोमाली मरे हैं, कितना अफगान मरे हैं, कितना कौन और मरे हैं। तो ये एक कहते सैनिटाइज्ड वॉर है कि साफ सुथरा जंग है जिसमें हमारा कुछ नहीं बिगड़ता और कुछ और लोगों को बिगड़ता। हमारा सिर्फ है कि पैसा देना हमारे यहाँ पर मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स के इस तरह की अस्त्र बनाए जो दूर से आम दुश्मन को मार सकता है, हमारे ऊपर कोई आंच नहीं आएगा। ये जो सैनिटाइज्ड वॉर है, इसीलिए ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के ख़िलाफ़ उस तरह से कोई रेजिस्टेंस नहीं है अमेरिका में जो वियतनाम युद्ध पे था, क्योंकि वियतनाम में वॉर पे बूट्स ऑन द ग्राउंड था, तो अमेरिका सेना गई थी, उसलिए प्रतिक्रिया देश में था।
बड़े पैमाने पे विरोध। हम्म।
यहाँ पर अमेरिका सेना नहीं जाता है, इसमें मिसाइल्स जाते हैं, अमरीकी मिसाइल्स जाते हैं,
मिसाइल जाते हैं, ड्रोन से हमला हो रहा है।
और जिसके जिसके वजह से अमरीकी आम जनता पे उस तरह से कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता और उसकी कोई हिसाब नहीं है कितने लोग कहाँ मरे हैं। हिसाब कुछ लोग कर रहे हैं, उसकी भी तस्वीर है, उसकी भी गिनती है, पर कौन इसका देखता है? वो तो एक मैप है ना हमारे सामने, वो तो सिर्फ नंबर्स है, इंसान नहीं है। ये दिक्कत है।
जी, इसलिए उन्होंने अपना मोड चेंज कर दिया,
यही वजह है कि उनकी अभी भी उस तरह से रेजिस्टेंस अमेरिका के अंदर नहीं आ रहा है। अमेरिका तभी इस पर रेजिस्टेंस आएगा जब वो देखेंगे कि सामरिक शक्ति के नाम पे जो खर्चा हो रहा है वो क्यों हमारे पीने के पानी पे नहीं हो रहा है, क्यों हमारे सड़क पे नहीं हो रहा है, क्यों हमारे स्कूल्स पे नहीं हो रहा है। ये सवाल जब उठेगी आम अमरीकी जनता में, तब शायद ये जो सर्वग्राही एक जंग ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के नाम पे जिसको लगातार वो खिलाए जा रहे हैं, तो ईंधन दिया जा रहा है, तो उस उसका शायद खात्मा हो सकती है।
उसको ईंधन दिया जा रहा है लगातार। जी दोस्तों, एक बात बहुत साफ है, चाहे इतिहास गुलामी का हो, शोषण का हो या मौजूदा वर्तमान शोषण का हो, अंधाधुंध युद्ध का हो, यह सब हमारे आपके भविष्य को चौपट करने वाला है, दुनिया को अंधेरे के गर्त में डालने वाला है। लिहाजा युद्ध किसी भी रूप में अच्छा नहीं है और इसके खिलाफ जितनी आवाजें हैं घर में, बाहर, हर जगह तेज होनी चाहिए। हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक, ताकि सच को जिंदा रखने की हमारी पहल जारी रह सके। शुक्रिया।